राच्च पुन्डा के स्पेशल ओपरेशन टीम मलकाजगिरी और लोकल पुलिस ने दो सेपरेट इंसिडन्ट में गांजा तक्रिबन दो सो बाइस केजी गांजा दो लिटर हाशिस ओईल सीज किया है जो पहला केस है वो बोनगिर टाउन का है जिसमें अरपू विशाकपत्नम एजेंसी रिया से यहाँ पे हैदराबाद में गांजा का सप्लाय पूरा है ये केस में तक्रिबन 120 केजी गांजा और दो लिटर हाशिस ओईल यहाँ पे सीज हुआ है बोनगिर टाउन इंस्पेक्टर और बोनगिर के पुलिस और एसो टी मलकाज़ी टीम ने एक स्विप्ट कार सीज करते हुए उस कार से उनको यह समान मिला है इस गैंग का जो मुख्य रोपी है उसका नाम है स्रीराम नर्शिवांचारी और इसके खिलाप में 2004 से तक्रिबन 54 केसिस जो खासकर हाउसबगदी की केसिस इसके खिलाप में नमूत है इसके साथ और तीन लोगों को हमने आरेस किया है और छे लोग इसमें फरार है दुसरा जो वारदात है वो घटकेसर पूलिस स्टेशन सम्मधी घटकेसर पूलिस और हमारे स्पेशल ऑप्रेशन टिव मलकाजगीरी ने एक आटो रिक्षा को इंटरसेप्ट करते हुए उस आटो रिक्षा से 102 केजी गांजा सीज किया है यह गांजा जो है चिंटूर इस्ट गोदावरी जिल्ला से भदरा चलम होते हुए है यहां हाइदरबाद, जहिरबाद से विदर या फिर महारष्टा मुंबई को सप्लाई किया जाता है इस केस में जो बदावत रवी करके अक्यूज को इरेस किया है वो बदराजरी और कोतागुडम जिल्ला सुजातनगर मंडल का रहने वाला है और इसके खिलाब इसे पहले चिंतूर पोलिस टेशन में एक केस पेंडिंग है जिसमें एरेस नहीं हुआ है और एक फोरेस पोलिस में भी पैंगोलियम स्कीन के केस में इसको पहले एरेस किया हुआ है चार जो इसमें और मुख्यारोपी है वो फरार में है इसमें सुरेश करके जो सपला एरे गांजा का चिंटूर का और जो डिस्नेशन जो गांजा को फाइनांस कर रहे हैं पर्चेस कर रहे हो भनुदास रमेश ये दोनों जहिराबाद के रहने वाले और शाहीन करके मांधखुद मुंबई का रहने वाला ए चार अभी फरा रहे हैं उनके लिए हमारी तलाश जारी है ए अच्छ टाउन इंस्पेक्टर गोरंगी DCP 180, DCP मलकाजिकरी रक्षिता मूर्थी, ACP